नमस्कार दोस्तों हमारे चमत कारियन बूचेनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन पर किलिक करें जिससे आपको हमारी लेटिस्ट अपडेट बिलती है हर कोई महिला यही चाहती है कि उसका पती उसकी कही हुई बात को माने, वो अपने परिवार के बारे में सोचे और उसके घर में सुक सान्ती बनी रहे ऐसा हर कोई चाहता है, लेकिन किसी न किसी वज़ा से अगर छोटे मोटे जग्रें हो जाते हैं, तो बात बहुत हद तक पहुंच जाती है यहां तक कि कभी-कभी ऐसे बातי हो जाती है कि डाइबोर्श तक की बाते हो जाती हैं अगर आप अपने जीवन में सुख्य और सम्रिद रहना चाहते हैं तो एक छोटे से उपाय को अपना कर आप अपने पती को अपने बस में कर सकते हैं जिससे कि वो अपने घर और परिवार के बारे में सोचे और किसी के बारे में नहीं तो दोस्तों आपको पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखरे तक देखना पड़ेगा दोस्तों आपको बहुत जादे पैसे खर्च करने की भी जरूरत नहीं है बस आपको एक सुपार्डी लेनी हैं और सुपार्डी के ओपर सिंदूर रखना है और आपको इस बात क्या कर द्यान रखना है जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूं कि अगर किसी भी उपाय को करना है तो आपको कोई देखे नहीं रोके नहीं टोके नहीं बिल्कुल एकांत की जरूरत होती है इसी तरह से आप एक सुपारी लेंगे और उस पर सिंदूर रखेंगे कर रहे हैं और जब आप सुबह उठें तो विस्तर पर से उठने से पहले आप बेड़ पर ही रहें तभी उस सिंदूर को अपने मांग में लगा लें आप देखेंगे किस तरह से आपको पती आपके कई वी हर बात को मानेगा आपके प्यार में इतना जुक जाएगा वो कभ अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने की हर संभो कोशिस करेगा दोस्तों सुपारी से ही एक दूसरा उपाय और भी जान लीजिए आपको एक लोटा पानी लेना है और पानी के अंदर आपको एक रुपे की सिक्क्य डालने हैं और एक सुपारी डालनी हैं और वस्क्य बाद आपको अपने पती के सरपर से 11 वार उबार लें, पती को आपके पता ना चले कि आप कुछ करने जा रही हैं चौड़कर इस बात का आपको आपको ध्यान रखना और उबारने आप कपती आपके हर बात को मानेगा आप से कभी भी लडाई जगड़ नहीं करेगा आपके घर में हमेशा सुख सम्रिद्धी बनी रहेगी आप पी चाहते हैं अपने घर पर सुख सम्रिद्धी पाना तो इस उपाय को एक बार अच्छमा कर जरूर देखें अगर आपके फ्र दिये धन्यवाद ओम नमस्तिवाएं